हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। देखिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं डोजी कैंडल के बारे में। आप देख पा रहे हो कि जिस जनवरी मंथ की जो कैंडल बनी है निफ्टी में, जनवरी मंथ की जो कैंडल बनी है जनवरी 2014 मंथ की, आ, वो एक डोजी कैंडल बनी है। इसको हम कहते हैं long leg doji candle, long leg doji candle. तो ये जो डोजी कैंडल अपनी बनी है, इसका क्या मीनिंग है, ये क्यों बनती है और जब ये बनती है तो Trade कहाँ करना चाहिए, Trade किस डायरेक्शन में लेना चाहिए और आगे की बाजार की चाल कैसी रहेगी, ये सारी डिटेल से हम डिस्कस करने वाले हैं। इन सभी बातों को हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, जल्दी से आप लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के लर्निंग कॉन्टेंट आपको मिलते रहें। देखिए हमारा पर्पज़ जो है वो जो नए ट्रेडर आ रहे हैं बाजार में, जो कोविड के बाद में नए ट्रेडर आए हैं और नए लोग जो बाजार को सीखना चाहते हैं, उनको free of cost learning content provide कराना है ताकि वो बाजार को Trade करने से पहले अच्छे से सीख सकें। चलिए आज हम डिस्कस करते हैं। देखिए लॉन्ग लेग डोजी जो कैंडल बनती है, इसकी दोनों जो लेग्स होती है इस तरह से बड़ी होती है। आप देख पा रहे हो, देखो ये बनी हुई है, इस तरह से एक कैंडल बनती है। इसका मतलब क्या होता है, देखिए कि ये इसका हाई है और ये इसका लो है। इसका मतलब यह है कि बाजार में जब बाजार ऊपर की तरफ गया तो ऊपर हाई को यहाँ तक इसने टच किया और लो को यहाँ पर नीचे की तरफ टच किया, बट ये न तो ऊपर टिक पाया और न ही नीचे टिक पाया। यानी ऊपर जब भी ये गया, यहाँ पर बायर्स जब इसको ऊपर लेके गए तो सेलर्स यहाँ पर हावी हो गए। यानी जैसे ही बाजार ऊपर की तरफ गया तो यहाँ पर सेलर्स हावी हो गए और सेलर्स ने इसको वापस से नीचे धकेल दिया। और जैसे ही बाजार नीचे जाता है तो यहाँ पर बायर्स स्ट्रॉन्ग है और बायर्स यहाँ पर हावी रहे और बायर्स ने वापस इस बाजार को ऊपर की तरफ धकेला। इस वजह से ये कैंडल बनती है। इसमें यह है कि एक बराबर की टक्कर बनी हुई है। इसका मतलब ये होता है कि सेलर्स में और बायर्स में एक बराबर की टक्कर बनी हुई है कि कोई भी जो है वो एक, एक तरफ का पलड़ा भारी नहीं हो रहा है कि जिस तरफ बाजार घूम सके। तो इस वजह से जो सेलर्स और बायर्स जब बराबर आ जाते हैं, दोनों इक्वल हो जाते हैं, तब इस तरह की कैंडल का निर्माण होता है, इस तरह की कैंडल बनती है। इसको हम कहते हैं लॉन्ग लेग डोजी कैंडल। देखिए यानी बाजार ना तो ऊपर टिक पाया और ना ही नीचे टिक पाया। तो ये देखिए जनवरी मंथ की जो निफ्टी की कैंडल है वो इसी तरह की बनती हुई आपको दिखेगी। तो यहां आप इसको ध्यान से देखिए कि जो बाजार है इसमें आप देखोगे कि इसका जो हाई है वो है बाईस हज़ार एक सौ छियालीस, बाईस हज़ार लगभग ये बाईस हज़ार एक सौ छियालीस का इसका हाई है और लो हम डिस्कस करें तो ये इक्कीस हज़ार एक सौ पैंसठ का इसका लो है। ठीक है, तो ये ना तो बाजार ऊपर टिक पाया और ना ही नीचे टिक पाया, जिस तरह से यहाँ पर ये कैंडल बनी है। अब आगे की क्या स्थिति होगी, बाजार आगे किस डायरेक्शन में जाएगा, यहाँ से बाजार ऊपर की तरफ जाएगा या बाजार नीचे की तरफ जाएगा, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर रह जाता है। ठीक है, तो अब इसके लिए मैं आपको पीछे की थोड़ी हिस्ट्री हम देखते हैं और पीछे चलते हैं, थोड़ा सा चार्ट को एनालिसिस करते हैं और समझते हैं कि पीछे जब भी इस तरह की कैंडल बनी है, डोजी कैंडल बनी है, तो बाजार में किस तरह की मूवमेंट आए हैं, क्या कोई अपसाइड मूवमेंट आया है या फिर डाउन साइड मूवमेंट आया है, इन सबको हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए चलते हैं और ये देखो आप यहाँ पर पहले भी दो तरह की डोजी कैंडल बनी है जिनको हम डिस्कस करते हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि मार्च की जो कैंडल है वो भी एक डोजी कैंडल यहाँ पर बनी है। देखिए ये वाली जो कैंडल बनी है ये मार्च 2023 की कैंडल बनी है और इसके बाद में बाजार में एक अपसाइड मूवमेंट रहा है। जैसे ही देखो इसके बाद में अप्रैल की कैंडल बनती है, ये ग्रीन बुलिश कैंडल बनी है यहाँ पर अप्रैल मंथ की, और फिर उसके बाद में अप्रैल के बाद में ये मई की कैंडल बनी है, फिर उसके बाद में ये जून की कैंडल देखिए बुलिश रही है और फिर जुलाई कैंडल यहाँ पर बुलिश रही। फिर बाजार यहाँ पर रेंज में रहा और फिर उसके बाद में यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद में दो लगातार यानी टू मंथ यहाँ पर अच्छी कैंडल यानी अच्छी बुलिश कैंडल यहाँ पर बनी है इस तरह से। तो ज़्यादातर मामलों में नाइन्टी मामलों में या इससे ज़्यादा मामलों में ये देखा गया है कि जब भी डोजी कैंडल बनती है तो बाजार में तेजी आती है और बाजार जो है वो बायर्स के पक्ष में आता है, यानी, अ, बाजार जो है वो तेजी की डायरेक्शन में आगे बढ़ता है, ये देखा गया है। यहाँ भी आप देखोगे, देखो एक और मैंने यहाँ पर मार्क कर रखा है डोजी कैंडल, ये मार्च 2021 की कैंडल है। ये देखिए ये कैंडल बनी हुई है मार्च 2021, 2021 में जब ये कैंडल बनी, इसके बाद में देखिए अगली कैंडल यहाँ पर आप देखोगे कि एक इसके अंदर ही बन गई है अगली कैंडल, एक, अ, यहाँ पर रेड कैंडल बनी, बट उसके बाद में, उसके बाद में यहाँ पर आप देखोगे कि अगली जो कैंडल बनी है यहाँ पर बुलिश, स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बनी और दो छोटी कैंडल यहाँ पर बनी है, ये एक ग्रीन डोजी कैंडल बनी है। इसके बाद में यहाँ पर भी अपसाइड मूवमेंट आया है मार्केट में, ठीक है। तो यहाँ आप देख पा रहे हो कि जब भी डोजी कैंडल इस तरह की बनी है तो एक अपसाइड मूवमेंट जनरेट हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो। अब ये जो जनवरी की यहाँ पर कैंडल बनी है तो यहाँ पर देखना होगा कि फरवरी की कैंडल कैसी बनती है। फरवरी की कैंडल अभी आज जैसे 2 तारीख की हुई है, 2 फरवरी हुई है, तो अभी तक ये कैंडल का कुछ कहा नहीं जा सकता बिकॉज 2 दिन ही हुए हैं। तो ये जो कैंडल है अभी एक वीक आगे, एक वीक में स्थिति क्लियर हो जाएगी कि जो कैंडल है ये जो अगले जो वीक की, इस वीक में किसका हाई निकलता है, हाई ब्रेक होता है या फिर ये कैंडल इसी के अंदर बनती है, तो आगे की स्थिति उसके अनुसार ही तय होगी। तो अब आप देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब भी ये डोजी कैंडल बनेगी एक तेजी की स्थिति बनती है बाजार में, अ, तेजी की स्थिति बनती है और बाजार जो है वो बायर्स के पक्ष में आता हुआ दिखता है। मगर फिर भी हम जल्दबाजी नहीं करेंगे, थोड़ा सा समझेंगे कि जब तक इसका हाई नहीं निक-, नहीं निकलता है तब तक हम थोड़ा सा वेट करेंगे Trade के लिए, और आगे फिर उसके बाद में कैंडल फरवरी मंथ की जो कैंडल है वो किस तरह की बनती है उसको देखकर ही आगे Trade लिया जाएगा, ठीक है, अगर आप लॉन्ग पोजीशन बनाना चाहते हैं तो। और जैसे डेली एनालिसिस के लिए जो वीडियोज़ है वो मेरे आते रहते हैं, आई होप आप सबको समझ में आया होगा कि डोजी कैंडल बनती है तो उसके क्या मतलब है, कब डोजी कैंडल बनती है, ओके, और इसको हम डेली टाइम फ्रेम पर और वीकली टाइम फ्रेम पर भी समझ सकते हैं। तो आई होप आपको समझ में आया होगा, तो जल्दी से आप लाइक कर दीजिए और चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिले। चलिए, thank you, thanks to all, thanks to all dear friends.